ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है करक राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी राशी वालों के आने वाले अगले चार दिनों का महाराशी फल्क के बारे में कि आने वाले अगले चार दिन आपकी राशी वालों के लिए किस प्रकार रहने वाले हैं ग्रहनक्षत्रों के हिसाब से आने वाले अगले चार दिनों का समय आपके लिए किस प्रकार रहने वाला हैं ग्रहनक्षत्रों के हिसाब से इन दिनों आपको किनकिन चीजों से फायद और स्वास्त की महत्पपुन जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं वीडियो महत्पपुन हैं इसलिए शुरू से लेकर अंतर तक इस वीडियो को आप पूरा देखें पिल्कुल बेस वीडियो को आप मिशन न करें तोकि यह वीडियो आपके लिए बहुती बहुती बहुत पपुनशा भी दोने वाली हैं दोस्तों वीडियो का आगे शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान भुलेनात के सच्च बखत इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट्स मुक्ष में जै बोलेनात अवश्य लिखें जिससे भगवान बोलेनात का अशिरवाद आपको शीदे प्राप्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों का आने वाले अगले चार दिनों का यह बहत पापोना समय दोस्तों यह समय भग्य आपके पक्ष में हैं कोई राजनितिक उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है जिससे समाज में आपका रुतुबा बढ़ेगा साथ ही आय में भी व्रद्धी होगी सगे संबंदियों का सयोग भी आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा साथ साथ यह समय कोई नजदी की महत्पपूर यत्रा संपन हो सकती है तथा मनोरंजन संबंदी भी कुछ योजनाएं बनेंगी जिससे मन आपका बहुती प्रफुलित रहेगा अगर प्रापर्टी खरीदिने संबंदित कोई योजना बन रही है तो पहले उसका वास्तु आ इस्थान परिवर्तन की योजना बना रहे हैं या किसी प्रापर्टी से संबंदित कार्य करने से पहले उस पर दोबारा विचार विमर्स अवश्य करने आपको इस समय अवश्य ही सफलत अपराप्त होगी संतान की तरफ से भी कोई सुब समाचार मिलने से इस समय घर में अपने व्यक्तिकत मामलों को किसी के समक्स शेयर ना करें गुप्त रूप से कार्य करने पर आपको अवश्य ही सफलत अपराप्त होगी दोस्तों साथी साथ यह वह समय होगा जब कहीं से आपको कोई सुब समाचार भी पराप्त हो सकता है बड़े बुजर्गों का शिरवा आपके लिए तरक्की के नए मार्ग खोलेगा जब उस्तों साथी साथ यह समय परिस्तितियां आपके पक्स में हैं जिस काम के ना होने का आपको डर लग रहा था वह अब बड़ी असानी से और आपके मनों अनुकूल तरीके से हल हो जाएगा नवीन वस्त्र आबूशन जै अगर आप घर में कोई सुधार संबंदित योजनाय बना रहे हैं तो ग्रह अस्तितियां बता रही हैं कि वास्तों संबंदित नियमों का पालन करना आपके लिए लाबदायक तता शौबाग्यशाली रहेगा बच्चे पड़ाए के प्रती पूरी तरह से एकाग रचित रह सकता है और कुछ महत्पपून कारे भी हाथ से निकल सकते हैं इस बात का ध्यान रखें साथ ही अपने भाईयों के साथ संबंद मधूर बना कर रखें घर की मरमत और रख रखाव संबंदित कारों में खर्चा बहुत जादा बढ़ सकता है जिससे आपका बजट गण बढ़ भी जाएगा इसलिए सावधान रहें क्योंकि इस चिंता का असर आपके सुकून और नीद पर भी पढ़ सकता है दोस्तों साथ साथ इस बात का भी आपको ध्यान रखने की आवश सकता है कि आपके रुत्बे का कोई नाजाद फायदा भी उठा सकता है जिसकी वज़े से आ नाजान भी हो सकती है आपकी छवी को भी काफी नुकसान पहुंच सकता है छवी को आप साफ सुत्रा बना कर रखें यह आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय किसी भी काम को करने में बहुती आपको समझदारी से काम करने की आवश्चकता है अन्यता वाद विवाद खड़ा हो सकता है साथ ही पुलिस थाने वगहरा के भी चक्कर लग सकते हैं किसी बहरी व्यक्ति की बातों में ना आकर अपने निर्णे को ही आप सर्वो पर ही रखें दोस्तो साथ साथ किसी संबंदी रिस्तेदार से किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है आपकी कोई जिद आपसे संबंदों को खराब कर सकती है अथे अपने वैवार में लचीलापन रखें साथ ही अपने खर्चों को भी शयमित रखें दोस्तों इस इस बात का भी आपको ध्यान रखने के आवशक्ता है कि कोई भी काम करने से पहले सब पहलू ओपर सोच विचार करके योजना बनाएं बाद में उसे आप पून करें इससे आपको अवश्य ही लाब होगा और आपके लिए ऐसा करना हित्कारी रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ के की जाए तो यह समय आप अपने कारे में जीवन साती की सला लेना आपके लिए लावदायक रहेगा इससे आपसी संबंदों में मधुर्त आएगी साथ ही प्रेम संबंदों में भी प्रगड़ता बढ़ेगी संतान के केरियर संबंद से इस समय घर में खुशनुमा माहूल वनेगा पती-पतनी अपने बच्चे की इस उपलब्दी से अपनी परवरिस पर गर्व करेंगे साथ-साथ यह समय आपकी उपलब्दियों की वज़े से परिवार में लोग बहुती खुशी महसूस करेंगे आपके प्रसंसा वे आदर भी उनके मन में बढ़ेगा प्रेम संबंदों में मदूर्ता बनी रहेगी जीवन साथी का आपके प्रती भवनात्मक लगाव आपसी संबंदों में और अधिक मजबूती लाएगा दोस्तों साथ-साथ यह समय पती-पतनी के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर मतबेद हो सक परन्तु जल्द ही सब कुछ अच्छा हो जाएगा दूसरों से जादा उम्मीद रखने की बजाए अपने स्वेभाब को ही बदलें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात अगर आपके वैवसाय और केरियर की करें तो यह समय वैवसाय में सभी कर्मचारियों की गत गुस्ताना बने रहे जादा टोकाटाकी की वज़े से स्टाफ परेशानी महसूस कर सकता है दोस्तों साथ यह समय नोकरी पेशा लोगों के लिए बहुती अच्छ रहेगा नोकरी पेशा लोगों को अपना लक्षे पूरा करने पर कोई प्रोमोशन भी मिल सकता है वैवसाय एक इस तल पर भी सबी प्रकार के काम सोचारों रूप से चलते रहेंगे योजनाओं को हर किसी के समक्ष आप जाहिर ना होने दें अर्थात उसे गुपत ही रखें अन्नता कोई इसका फायदा उठा सकता है दोस्तों साथ यह समय एक्सपोर्ट इंपोर्ट से जोड़े वै वैवसाय में आसपास के लोगों से प्रतिस प्रदा में आपको जीत हांसिल होगी इसलिए मेहनत से आप ना घबराएं नोकरी में टारगेट हांसिल होने से बौस वे उच अधिकारी आप से प्रसन रहेंगे दोस्तों साथ यह साथ वैवसाय संबंदी जो योजनाओं अब अनेको योग बन रहे हैं दोस्तों साथ यह समय नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्र को अत्यादिक ध्यान पूर्व करें क्योंकि कोई गल्ती की वज़े से अधिकारी वर्ग आप से नाराज भी हो सकते हैं परन्तु वैवसाय की गतिविदियां सुचार रूप से चल यह समय संपन हो सकती हैं जो आपके लिए बहुती फायदेबंद साबित होंगी दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की की जाए तो यह समय गले में दर्द वैखासी जुखाम जैसी इस्तितियां रह सकती हैं लापरवाही आप बिलकुल ना करें तुरंत इसका इलाज लें दोस्तों साथ साथ यह समय वाईयू विकार और जोडों के दर्द संबंदी समस्चें उत्पन हो सकती हैं बादी वाली तथा तली हुई चीजों का सेवन आपको करने से बचना होगा वर्तमान परस्तितियों की वज़े से अपना ध्यान आप अवश्य रखें दोस्तों साथ यह समय गर्दन और पीट से संबंदित दर्द परिसान कर सकता है योगा तथा वयाम के लिए भी आप कुछ समय आवश्य निकालें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा